नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। amroha के मंडी dhanaura क्षेत्र के भाजपा विधायक राजीव गजरौला स्थित अपने आवास पर प्रेस वार्ता किया, जहां पर उन्होंने प्राइम टीवी से खास बातचीत की और किसान यूनियन के कुछ लोगों पर उनकी छवि धूमिल करने का आरोप भी लगाया। साथ ही पूरे प्रकरण की जांच कर उनके खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। वहीं उन्होंने बताया कि मैं इस मामले में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से भी जाँच की मांग करूंगा और भू माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की भी मांग करूंगा।
नमस्कार, मेरे साथ मंडी dhanaura विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के विधायक राजीव तरारा हैं। एक गंभीर विषय को लेकर के आज इनसे हम खास बातचीत करेंगे। जी बताइए, आपके ऊपर जो ये पूरा मामला चल रहा है, आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, जो अभी आरोप लगाए गए हैं सनोज कुमार के द्वारा और उनके भाई के द्वारा, किसान यूनियन के कुछ लोगों के साथ मिलकर उनको भ्रमित कर जो अभी एसडीएम को ज्ञापन दिया गया, तो उसके विषय में मैं पहला तो ये निवेदन करता हूँ किसान यूनियन के नेताओं से कि वो माफियाओं का साथ ना दें और जो गलत लोग हैं उनका साथ ना दें। उस पूरे प्रकरण को समझें, क्योंकि दूसरा जो पक्ष है वो भी किसान है जिसकी भूमि पर ये गलत तरीके से बैनामा कराया गया, परमिशन दी गई। और मैं कोई अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, ये कोर्ट का आदेश है और इस कोर्ट के आदेश में स्पष्ट ये कहा गया है और ये आदेश ये दिया गया है ग्यारह अगस्त 2022 को वादीगण द्वारा प्रस्तुत स्थगन प्रार्थना पत्र दिनांक 8/8/2022 स्वीकार किया गया। इस डेट में सलेमपुर गोसाई तहसील dhanaura की भूमि गाटा संख्या सड़सठ के गाटा संख-, गाटा संख्या खाता संख्या सड़सठ के गाटा संख्या तैंतीस oblique one point nine nine five hectare में प्रतिवादी संख्या एक को विवादित भूमि में अवैध रूप से कब्जा करने एवं खुर्दबुर्द करने में किसी प्रकार का निर्माण अथवा विक्रय किए जाने में स्थिति परिवर्तन इत्यादि करने से बाद के निस्तारण तक रोका जाता है। उसके बाद भी इस भूमि की परमिशन दे दी गई और इस भूमि का स्टे के बाद भी बैनामा हो गया और बैनामा के बाद भी दाखिल खारिज जब dhanaura नहीं हुआ तो इस भूमाफिया ने अपनी फाइल ट्रांसफर करा ली हसनपुर तहसील को और अब किसान यूनियन के लोगों को भ्रमित करके ये तैयारी कर रहा है कि मैं विधायक का घर घेरूंगा, रोड जाम करूंगा। तो ये योगी जी की सरकार है, इसमें न्याय होगा और किसी भी ऐसे भूमाफिया को स्थान नहीं दिया जाएगा। और आपके माध्यम से ये भी आग्रह करता हूं कि केवल dhanaura विधानसभा में ही नहीं, जितने भूमाफिया यहाँ पर एक्टिव हैं उन पर कार्रवाई करें। आदरणीय योगी जी, मैं उनसे मिलूंगा और जनपद भर में जो माफियाओं ने भूमियों पर कब्जा किया है, वो चाहे कोई सी भी विधानसभा हो, उन पर भी कार्रवाई हो और एक सफाया यहाँ से होना चाहिए। और साथ ही ये भी कहना चाहता हूँ कि इस लगभग छह वर्ष के कार्यकाल में मेरा लाई डिटेक्टर टेस्ट करा लें माननीय मुख्यमंत्री जी, यदि एक इंच भूमि पर भी, या किसान यूनियन के लोगों से भी मैं कहना चाहता हूं जो उनका साथ दे रहे हैं, मेरा लाई डिटेक्टर टेस्ट करा लें, यदि मेरा कहीं एक इंच भूमि पर भी कहीं पर कोई आरोप ये हो कि राजीव तरारा ने इस भूमि पर कब्जा कर लिया अथवा किसी माफिया का कब्जा कराने के लिए साथ दे दिया, तो निश्चित तौर पर मेरे ऊपर कार्रवाई भी करें। अन्यथा ये किसान यूनियन के लोग भ्रमित ना हो, इस पूरे प्रकरण को समझें। हमें माफियाओं को मिलकर ही यहाँ से खत्म करना है, नहीं तो गरीब किसान, गरीब व्यक्ति जिसके लिए सरकार, भाजपा सरकार, आदरणीय योगी जी, आदरणीय मोदी जी काम कर रहे हैं, वो हमारा उद्देश्य पूरा नहीं होगा और ये माफिया इसी तरह से काबिज रहेंगे। और मैं जिला प्रशासन से भी कहना चाहता हूँ कि वो जो दाखिल खारिज हुआ है, उसने अपील की है एसडीएम के यहाँ पर, उसकी बात सुनी जाए और माननीय न्यायालय का जो आदेश है उसका हम सब पालन करेंगे। माननीय न्यायालय हम सब के लिए सर्वोच्च है, उसका हम पालन करेंगे। यहाँ पर कमिश्नर साहब, डीएम और एसपी सभी से आग्रह करता हूँ कि इस पूरे प्रकरण को समझें और जो सही है वही निर्णय लें, और जो गलत तरीके से परमिशन हुई है, गलत तरीके से बैनामा हुआ है, इन सब के खिलाफ भी कार्रवाई हो। मैं सही के साथ हूँ और सही का साथ दूंगा। मैंने किसानों के लिए काम किया है, गरीबों के लिए काम किया है, रोड बनवाने का काम किया है, पुल बनवाने का काम किया है, मेला सरकारी कराने का काम किया है, यहाँ पर कृषि विज्ञान केंद्र बनवाने का काम किया है और मेरी सरकार ने मेरे निवेदन को स्वीकार करते हुए किसानों के हित में सभी कार्य किए हैं। आदरणीय मोदी जी, योगी जी किसानों के हित में ही काम कर रहे हैं और हम सब ठीक काम करेंगे। यदि कोई मुझे दबाव देकर या ये इस तरह के धरना प्रदर्शन के माध्यम से धमकी देकर या किसी भी व्यक्ति कोई कोशिश करेगा तो ये कोशिश व्यर्थ जाएगी। मैं जनप्रतिनिधि हूं, जनता ने मुझे सेवा के लिए चुना है, जनता ने मुझे सही कार्य के लिए चुना है और मेरी सरकार का उद्देश्य सही है, तो मैं निश्चित तौर पर सही कार्य ही करूंगा। यदि सही कार्य करते हुए कहीं मुझे हानि भी होती है तो मैं इससे भी पीछे नहीं हूं, मैं बिल्कुल सही का साथ दूंगा।
अच्छा, इस मामले में क्या आप विधानसभा में भी उठाएंगे इस मामले को?
बिल्कुल, यदि ये मामला इसी तरह से गलत तरीके से चलेगा तो मैं विधानसभा में भी इस मुद्दे को उठाऊंगा और माननीय मुख्यमंत्री जी से भी, आदरणीय मुख्यमंत्री जी का आप देख ही रहे हैं कि जितने माफिया पूरे प्रदेश के अंदर थे, उनके अवैध रूप से संपत्तियां थी, उनको आ, सरकार ने अपने कब्जे में लिया है। बुलडोजर का प्रयोग यदि कहीं पर होना है तो वो भी किया गया है। योगी जी किसी भी गलत व्यक्ति का साथ नहीं देते, वो न्यायप्रिय हैं और यहाँ पर सुशासन के लिए कार्य कर रहे हैं पिछले छह साल से, और आगे भी छह वर्ष जो आगे कार्यकाल है वो भी सुशासन के लिए होगा, गरीब कल्याण के लिए होगा, गरीबों के कल्याण के लिए होगा, किसानों के कल्याण के लिए होगा, नौजवानों के लिए होगा, इस उत्तर प्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने के लिए होगा और इसी के कि रोजगार भी मिले युवाओं को। इन्वेस्टर समिट जो की जा रही है और जगह जगह इन्वेस्टर्स को बुलाया जा रहा है, वो उत्तर प्रदेश की जनता को लेकर चिंतित हैं तो और उनके विकास के लिए प्रतिबद्ध हैं। मैं भी यहाँ विधानसभा का विधायक होने के नाते जो गलत व्यक्ति है उसका साथ नहीं दूंगा, माफियाओं का साथ नहीं दूंगा, जो ठीक है उसके साथ खड़ा हूं।
तो ये थे विधायक राजीव तरारा, जिन्होंने बेबाकी से अपनी बात रखी है और पूरे मामले में इन्होंने प्रशासनिक अधिकारियों और पुलिस अधिकारियों के साथ साथ मुख्यमंत्री जी से जांच की मांग की है। Vineet Agarwal, prime TV, Amroha.
इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।